युच दोस्टों आफ स्विको जायाताए दि कैसे आप सब आशक अच्छि होने मौजव ब subscription अभी मैं हूं दोस्तों पालंपूल रेलबे शेशन पर यहां पर आया था मैंकि बैजनाश्वी मंदिर जो कि यहां से 20 किलमेटर के दूरी पर है अभी बैजनाश जा रहा हूँ है बाइक रेडी है तो आप चलते हैं करते हैं सबसर शूरू दोस्तों वीडियो एंड तक देखें फूरी डिटेल मिलेगी आपको कहां मंदिर है कैसा मंदिर है पूरा अगल जी खाना कर दो यहां पर चावल और चने वहां पर अच्छोता खाना यहां पर धाबों पर रस प्राव में ऐसा यह बस बैचने वह बढ़िया और बढ़िया अगल यहां केच्छी है और यार यह जो खट्टा ना वाई चने वड़ी यह बहुत इस्टी है यह पूरी कांगडी दाम है दोस्तों पालंपूर से बैचनाज की दूरी है 20 किलमेटर और रास्ते में आपको बहुत सुन्दो जो है नजारे देखने को मिलते हैं और बहुत स एक आखे को याने चाय के पगान अपको देखने को मिलते हैं जो संपोल की नीचे अब देख सकते हो यह बहुं बानदी का नाम है की ंओ अगे जा दोस्तों ब्यास नदी में जो है समाज आती है आर यह पहुंछ के दोस्तों बैज्णाद अगादेव हर हर महादेव दोस्तों फाइली मैं पहुंच चुका हूँ बैजनाथ शिम मंदिर में और आप देख सकते हैं दोस्तों यह सामने बैजनाथ का शिम मंदिर जो की बहुत ही सुन्दर मंदिर है तो दोस्तों अब आपको मैं बैजनाथ मंदिर की आपको कहानी बताता हूँ दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि द्वापर यूग में जब पांडव अग्यात बास पर थे तो उन्होंनों ही इस मंदिर को बनाया था मंदिर का डिजाइन दोस्तों आपको नगारा आर्किटेक्ट्चर स्टाइल में आपको देखने को मिलता है और मंदिर की बहारी सता पे यारे की आउटर साइड पे आपको देवी देवताओं की चितर अथवा धार्मिक कलाकृतियां देखने को मिलती है दोस्तों बैजनाजशी मंदिर में लोग काफी दूरो दूरों से आते हैं भोले नाज़ी के दर्शन करने के लिए और मैंने यहाँ पे यह भी देखा कि यहाँ पे कहीं आसपास गवर्मेंट कॉलेज है और वहाँ के चातर चात्राइं भी यहाँ पे आते हैं दोस्तों बैजनाथ मंदिर की दूरी चंडेगड से 272 क्लिमेटर है और पठानकोट से 130 और कांगड़ा से 52 यह मंदिर दोस्तों पढ़ता है मंडी पठानकोट एनेच पे और यहाँ से दोस्तों पास में ही पढ़ती है आपकी वीर बिलिंग पैरागलाइडिंग साइट जो कि दोस्तों वर्ल्ड वाइड फेमस है दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि प्राचिन समय में इस मंदिर को कीर गराम के नाम से जाना जाता था प्रन्तू समय के साथ साथ जैसे जैसे समय बीता गया तो इसका नाम पढ़े गया दोस्तों बैजनाथ और इस गाओं का नाम भी जो है बैजनाथ पढ़े गया और दोस्तों इस मंदिर का सम्मंद लंकापती रावन से भी है जी हां दोस्तों इस मंदिर में जो शिबलिंग है उसका सम्मंद लंकापती रावन से है दोस्तों ऐसा का जाता है कि बोले नाजी के आश्रिवाद से लंकापती रावन जो इस मंदिर में शिवलिंग है उसको लेकर लंका के लिए जा रहा था पारंतू रास्ते में एसी कारण वस उसने गलती से ये शिवलिंग उसी स्थानपे रखी थी और ये शिवलिंग इसी स्थानपे जो है स्तापित हो गई थी एसा कुछ हुआ था, एसा मैंने सुना है और बाकि आप कमेंट सेक्शन में हरा वामादेफ जरूर लेखने और मंदिर की अंदर की दिवारों पर भी आप देख सकते हो दोस्तों की आपको प्राचीन बस्तू कला देखने को मिलती है जिसमें भी आपको बहुत सारे देवी देवताओं की मूर्तियां और कला कृतियां देखने को मिलती है और बहुत इस मंदर आपको आर्किटेक्चर देखने को मिलता है मंदिर की बारी साइट दोस्तों दो नंदी है दोस्तों इस मंदिर से सम्मंदित और भी कहानिया है जैसे एक कहानी यह है दोस्तों कि यहाँ पे दशेहरा नहीं मनाया जाता है जी हैं दोस्तों बैजनाथ में यहां पे दिशारा नहीं मनाया जाता है इसका रीजन यह है कि यहां पे दोस्तों लंकापती रावण जी ने यहां पे तपस्या करी थी कहते हैं कि यहां पे रावण जी से जब शिवलिंग स्थापित हो गई थी तो उसके बाद भी जो है रावर ने यहां पे तपस्या करी थी तो उसके बाद दोस्तों जैसे ही लोगों ने दशहरा मनाना शुरू करा कुछ टाइम के पहले तो उनके घर में काफी नुकसान हुआ, काफी हानियों हुई लोगों को काफी जुह है जाना ही परिवारों में तो इसलिए दुस्तों यहां पर जुह है नहीं मनाया जाता है और बैजनाथ में आगे आप जहां भी जिखोंगे भिजड़ाना काफी यह दूव दुक्त मैं अब यहां से आइटिंक छे गंटे लगे जाएंगे और वह जिखाँगो आपको मैं नेक्स ब्लॉग में और इस पेज पहली बारा मेरे पेज को लाइक करो फॉलो करो और यूट्यूब पे देखरो तो सब्सक्राइब करना ना भलो